Hi everyone, welcome back to LeetCoding. I am Fraz. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसी चीज़ों की और कुछ ऐसे लोगों की जो आपको फर्स्ट ईयर में अवॉइड करने चाहिए एंड कुछ ऐसी चीज़ों की जो आपको बहुत ही एक अच्छा Software Engineer बनने में मदद करेंगी if you do those things in first year. Okay, so let us start with with those things जो आपको अवॉइड करनी चाहिए। सबसे पहले आपके खुद के सीनियर्स जो कि आपसे आके ये बोलें that C G P is not important. Okay, सबसे पहली चीज़ यहाँ पर आ जाती है सी जी पी ए। इसी पे आके सबसे पहला वार होता है, ठीक है। या मेरे टाइम पे क्या हुआ था कि जब हमारा ओरिएंटेशन हुआ था ना, तो ओरिएंटेशन के बाद एक COLLEGE का टूर दिया जाता है। आपके टाइम पे तो वो नहीं हो पाया because of Covid and all situations. तो तब कुछ ऐसे सीनियर्स थे जो आके सीधा ये बोलते हैं कि यार C G P G, C G P A वगैरह छोड़ो, आप डी एस ए पे ध्यान दो, सी जी पी ए से कुछ नहीं होता, कितनी भी सी जी पी ए आए फ़र्क नहीं पड़ता, डी एस ए पे ध्यान दो, कोडिंग अच्छी कर लो। मैंने खुद सुना है ये चीज़, मतलब मेरे साथ जब मैं अपने टाइम पे आया था तो यही हुआ था, ठीक है। तो देखते पता चल गया था इन लोगों को कुछ आता जाता है नहीं, because those people themselves are not placed. वो खुद ही प्लेस नहीं है, वो बेचारे खुद ही सेकंड ईयर के बच्चे हैं जो अभी फर्स्ट ईयर से होके आए हैं, तो इसलिए उन लोगों को खुद इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं आती हैं and they have never been to any placement interviews, इसलिए वो लोग बोलते हैं सी जी पी ए पे ध्यान मत दो। उनको ऐसा बोला गया होगा शायद, इसलिए बोलते हैं, but do not listen to them. C G P is one of the most important thing if you are sitting for campus placement. Campus placement के लिए बैठोगे, इवन ऑफ कैंपस के लिए भी सी जी पी ए बेकार होगी तो रेज्यूमे ऐसे रिजेक्ट होगा आपका, ठीक है। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ है हमारे प्यारे नेटवर्क मार्केटिंग वाले लोग। अब देखो ये अलग-अलग तरीके से अलग-अलग कॉलेजेस में आते हैं, Software Engineer के लिए या फिर इंजीनियर्स के लिए, या फिर इंजीनियर बन के प्रहार करते हैं, ठीक है। बिजनेस वाले स्कूल्स में, बिजनेस वाले कॉलेजेस में ये बिजनेस वाले लोग बन के प्रहार करते हैं। अलग-अलग तरीके से ये लोग एंटर करते हैं लाइफ में। तो यहाँ पर आपको आ-, आके बोला जाएगा कि हम आपको वेब डी सिखा देंगे, वेब डी से आप अपना वेब पेज बना लेंगे, वो वेब पेज से आपके इतने इतने पैसे आएंगे, पता नहीं क्या क्या फालतू की बातें बताई जाएंगी और ये कुल मिला के आपका टाइम वेस्ट करवा देंगे, ठीक है। तो इनके चक्कर में नहीं पड़ना। जो भी आपसे आके ये बोले कि हमारा ये कोर्स कर लो, ये कोर्स करने से आपके पास एक ऐसी स्किल आ जाएगी जिससे आप पर मंथ इतना कमा रहे होंगे, आप अपनी फीस खुद दे रहे होंगे, do not listen to them, don't listen to those people. उनको बोलना कि ठीक है हम पढ़ लेंगे, हम बहुत अच्छे COLLEGE में आए हुए हैं, let us study, ठीक है। तो ये नेटवर्क मार्केटिंग वाले लोग होते हैं, ये आप लोगों को पता नहीं होता, अलग अलग फॉर्म्स में आपके साथ में प्रकट होने वाले हैं। अब मैं इसके साथ साथ आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। There are several societies in our campus, ठीक है। बहुत सारी सोसाइटीज़ वगैरह होती हैं और उनके अलग-अलग काम होते हैं। जैसे ड्रामा की सोसाइटी है, but if you are really interested in drama या सिंगिंग तो ज्वाइन that society, आपको मज़ा आएगा, थोड़ा इंजॉयमेंट मिलेगा वहाँ पर, ठीक है। अलग-अलग कॉलेजेस में जाएंगे आप इवेंट्स के लिए, that is one thing. But अगर आपको लगता है कि मैं ज़बरदस्ती एक ड्रामा की सोसाइटी में पार्टिसिपेट करूँ, उससे मेरे प्लेसमेंट में मदद होने वाली है, तो वो नहीं होने वाली है, ठीक है, that is for sure. अगर प्लेसमेंट के लिए उसमें जा रहे हो तो उसमें नहीं जाना है आपको, बट आप अपने इंटरेस्ट के लिए जा रहे हो कि चिल करने के लिए जा रहे हो, एक्सपोजर के लिए जा रहे हो, लोगों को जानने के लिए जा रहे हो, then you can go to those societies. तो काफ़ी लोग इसको गलत समझ लेते हैं कि वहाँ पर जाने से हमारी प्लेसमेंट लग जाएगी, तो बस उनके लिए ये है कि if you do not want to join those societies, do not join, ठीक है। चलो Now what you should be doing, first of all देखो हमारे टाइम पे क्या होता था, फेस्ट वगैरह होते थे, फ्रेशर्स पार्टी होती थी, बट अभी कोविड के चक्कर में सब कुछ बंद हो रखा है, तो आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है। हमारे पास थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन होता था कि फेस्ट हो रहे हैं और बहुत सारे इवेंट्स वगैरह हो रहे हैं, तो you have time to explore things. जो चीज़ हम सेकेंड सेमेस्टर में करने वाले थे वो आप फर्स्ट सेमेस्टर में कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं। एक्सप्लोर क्या क्या, तो बेसिकली देखो लोग पूछते हैं, डीएसए तो है एक इंपॉर्टेंट चीज़, but apart from that people ask that what should we do for development, उसके लिए हम लोग क्या करें। उसके लिए have several options, you have Android, you have machine learning, you have web development, बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। So try to explore all those options, उनके बारे में जानो, ठीक है, उनके बारे में, डेव के बारे में थोड़ा सा जानो, डेवलपमेंट में आप क्या कर सकते हो। आई आई डो नॉट से कि उसके सीखने लग जाओ फर्स्ट ईयर में, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाने लग जाओ, नहीं, उनके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लो आप, ठीक है, डेव के बारे में एक्सप्लोर कर लो, just try exploring things. Apart from that, one of the most important thing is learn a programming language parallelly, ठीक है। पैरेलली आप लोगों को एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो लर्न करनी है, वेदर आपने स्कूल से सीख के आए हो या नहीं आए हो कोई फर्क नहीं पड़ता। जो स्कूल से सीख के आए हैं वो आप दो महीने के अंदर यहाँ पर कवर कर लेंगे, ठीक है। वहाँ पर दो साल में पढ़ाया जाता है इलेवन ट्वेल्थ में, यहाँ पर आप दो महीने के अंदर कवर कर लेंगे उतना। तो लर्न अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अच्छा, डीएसए का तो पूरा मैंने Roadmap ही डाला हुआ है, if you haven't check the video, कैसे आपको डीएसए स्टार्ट करना है फ्रॉम द स्क्रैच, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं। दोबारा सेम बातें रिपीट करने से कोई फायदा नहीं है। इसके बाद आपको मेरी बिगनर्स डीएसए शीट वगैरह करनी है, वो सारा कुछ आपको मिल जाएगा उस वीडियो में, ठीक है। वो वीडियो आगे देख लेना, डीएसए वाली वीडियो है, ओके। तो डीएसए एक ऐसी चीज़ है जो सबके लिए कंपलसरी है if you are going to sit for SDE profiles. अगर आप SoftwareEngineer बनना चाहते हैं डीएसए कंपलसरी है। बाकी डेव वाली चीज़ है which you can explore first semester में, सेकंड सेमेस्टर में एक्सप्लोर कर लो थोड़ा सा, ठीक है। आपको पता चल जाएगा आपको एंड्रॉयड में जाना है या फिर एमएल में जाना है या वेब में जाना है, किस चीज़ में जाना है, ओके। तो ये आप कर सकते हैं। <clears throat> Apart from that, first semester खत्म हो जाएगा, सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट होगा। In that semester you can start participating in the contest. आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया होगा ही, डीएसए का आइडिया होगा, आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का थोड़ा आइडिया होगा, ओके। अगर आपने मेरा वो जो Roadmap मैंने बताया हुआ है वो फॉलो किया है डीएसए वाला प्रॉपर्ली, तो आप लोग अच्छी पोजीशन में होंगे to start with the contest, ठीक है। कॉन्टेस्ट के आपके पास प्लेटफॉर्म्स हैं code chef and code forces. तो ये बेसिकली आपके कंपेरेटिव प्रोग्रामिंग के लिए प्लेटफॉर्म्स हो गए। इसमें से आप एक सेलेक्ट कर लेना और उस पर अपने कॉन्टेस्ट देने लग जाना। Apart from this, you can also solve questions on CodeStudio, a platform by Coding Ninjas. It is absolutely free और यहाँ पर आपके कंपनी वाइज प्रॉब्लम्स मिल जाएंगे, okay. So let us say if you want to solve some question and if you want to know कि किस कंपनी में पूछा गया, तो आपको पूरे उसके टैग्स वगैरह अवेलेबल होंगे कि ये माइक्रोसॉफ्ट में पूछा गया है, इसको सॉल्व करने का टाइम इतना होना चाहिए। And if you get stuck somewhere, कहीं पर अटक जाते हैं करते करते, तो वहाँ पर आपके सॉल्यूशंस भी अवेलेबल हैं, ठीक है। C plus plus, Java, Python तीनों ही लैंग्वेजेस में डिटेल्ड सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं। पहले जो सॉल्यूशंस हैं वो इंग्लिश में एक्सप्लेन्ड है, then you have the code as well, ठीक है। तो आप कहीं भी इसमें स्टक नहीं होंगे। नॉट ओनली दैट, यहाँ पर सारी की सारी जो भी अप्रोचेस हैं to solve this particular problem, whether it is brute force, optimize, more optimize, सारी अप्रोचेस अवेलेबल हैं, ठीक है। So you can try out CodeStudio platform by Coding Ninjas, you can register, the link is in the description, वहाँ पर जाके आप लोग रजिस्टर कर सकते हैं एंड उसको ट्राई कर सकते हैं।
So you can try out CodeStudio platform by Coding Ninjas for DSA practice, ठीक है। तो आप एक CodeStudio ले लो, या इसका एक अल्टरनेटिव है LeetCode, इन दोनों में से एक और इन दोनों में से एक, ये आपको ले लेना है, ठीक है। आपके बीच में ब्रेक्स वगैरह भी आते रहेंगे, उसमें भी आप लोग प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। And apart from that make a good friend, coding वाला फ्रेंड, ठीक है, एक या दो, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा बनाओगे तो भसड़ हो जाएगी, फिर उसके बाद फिर आप लोग कंफ्यूज ही होते रहोगे और आपस में कोडिंग के डिस्कशन से ज़्यादा फालतू के डिस्कशन होने लग जाएंगे। So make make limited friends, एक या दो फ्रेंड्स जो कोडिंग वाले हों और उनके साथ साथ आप कॉन्टेस्ट वगैरह में पार्टिसिपेट करने लग जाएं, ठीक है। उससे क्या होता है कि आप कहीं अटक जाते हैं ना, तो आपको वो मोटिवेट करने के काम आते हैं दोस्त, ठीक है। आपको प्रॉब्लम्स आपके साथ शेयर करते हैं जो उन्होंने लर्न की हैं, आपने जो लर्न की है वो आप उनके साथ शेयर करते हैं। So it is a very good learning practice, ठीक है। ये डेफिनेटली आपको करना है। और एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ that you all should make a profile on LinkedIn. LinkedIn पे आप लोगों को ज़रूर एक प्रोफाइल बनानी है, ठीक है। LinkedIn पे आप लोग प्रोफाइल बना लें। तो LinkedIn क्या है, बेसिकली एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपकी जॉब की ओपनिंग्स वगैरह आती रहती हैं, जहाँ पर आप भी अपनी जो प्रोफाइल्स वगैरह है मेंशन करते रहते हैं। सो रिक्रूटर्स आपको अप्रोच कर सकते हैं डायरेक्टली, या फिर आप लोग पोस्ट देख के उस पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं जॉब के लिए, इंटर्नशिप्स के लिए, ठीक है। चलो ऑल राइट, तो ये तो हमारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। Apart from that there is one more thing that you should avoid, जो आपको अवॉइड करनी चाहिए, that is free वाली जो इंटर्नशिप्स होती है ना, वो बिल्कुल अवॉइड कर देना चाहिए। तो समटाइम्स what happen is कि uh, आपके पास ऑफर्स आते हैं, बहुत ही टेम्पटिंग लगते हैं आपको कि यार इंटर्नशिप मिल रही है फर्स्ट ईयर में, फ्री है तो क्या हुआ, मुझे कुछ सीखने को मिल जाएगा, but that is absolute waste of time. वो आपसे कुछ ऐसे काम करवाएंगे जहाँ पर आपकी स्किल्स तो डेवलप नहीं होने वाली हैं, सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट होने वाला है। So rather than wasting that time, I would say कि इन प्लेटफॉर्म से वो टाइम स्पेंड कर लो, बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। ओके, इस एडवाइस को ज़रूर मान लेना और try to implement all these things. एक साल तक अगर आप ये इंप्लीमेंट कर लेते हैं देन आपका बहुत ही एक रिफाइंड बन के निकलेंगे आफ्टर वन ईयर, क्योंकि एक साल के बाद आपके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज होगी डीएसए की, आपके पास एक क्लियर आइडिया होगा कि डेव में आपको क्या करना है, ठीक है। मैंने ये नहीं बोला कि आप पूरा का पूरा डेवलपमेंट कर लो एक साल में, I am just saying कि एक आइडिया ले लो, लोगों से बात करके आइडिया ले लो, प्रोजेक्ट्स देख के आइडिया ले लो, जस्ट हैव एन आइडिया कि आपको डेव में करना क्या है। Now you have the clear picture that what you have to do next in the second year, ठीक है। इतना आप लोग फॉलो कर लें, बाकी जो चीज़ें बताई हैं completely avoid those things and make sure to like the video, subscribe to the channel and let's meet in another video. Thank you.